हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपको पढ़ाने जा रहे हैं, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसका यूज आप कैलकुलस में इतना ज्यादा करोगे, चाहे आप डिफरेंशिएशन कर रहे हो या इंटीग्रेशन कर रहे हो, इसके बगैर डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन की कल्पना नहीं कर सकते। देखो, ये डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन का ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट होगा। टॉपिक है किसका? इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री का, और इस टॉपिक का नाम है Simplification. Simplification. इस टॉपिक में आप सीखोगे कि किसी भी Inverse Trigonometric Function को सिंप्लीफाई कैसे करते हैं। तो ये जो Simplification है, इसको इनिशियल स्टेज में दो पार्ट में बांटा गया है। पहला पार्ट इसका होता है Simplification based on identities, identities, और दूसरा पार्ट है इसका Simplification बेस्ड ऑन ट्रिक। और ये दोनों ही जानना जरूरी है, क्योंकि जब कभी भी Inverse Trigonometric Function का एंगल बहुत बड़ा हो जाता है, ऐसी कंडीशन में डिफरेंशिएशन या इंटीग्रेशन करना बहुत मुश्किल हो जाता है, है ना। ऐसी कंडीशन में हम Simplification का यूज करते हैं और वो जो बहुत बड़ा एंगल वाला Inverse Trigonometric Function आता है उसको छोटा बना देते हैं। और जब एंगल छोटा हो जाता है तो उसका डिफरेंशिएट करना भी आसान हो जाता है और इंटीग्रेट करना भी आसान हो जाता है। कहने का मतलब, एग्जाम्पल के तौर पे अगर आपको डिफरेंशिएट करने के लिए दे दिया गया tan inverse under root one plus x square plus under root one minus x square upon under root one plus x square minus under root one minus x square, इसका तुम्हें डिफरेंशिएशन करना है। अगर तुमने डिफरेंशिएशन में चेन रूल अगर पढ़ा है तो जस्ट, जस्ट इमेजिन, मतलब थोड़ा सा सिर्फ इसका इमेज बनाओ कि जब तुम इसका कैलकुलेशन करोगे तो तुम्हारे साथ क्या-क्या हादसा होगा, हालत खराब हो जाएगी तुम्हारी, आंसर तक पहुंचने से पहले ही दम तोड़ दोगे। क्यों? एक तो टेन इनवर्स का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, वन अपॉन वन प्लस इस पूरे का होल स्क्वायर, उसके बाद इनटू में इस पूरे एंगल का डेरिवेटिव करना पड़ेगा, और जब इस पूरे एंगल का डेरिवेटिव करोगे तो तुम्हें क्वोशेंट रूल लगाना पड़ेगा, तो बहुत बड़ा हो जाएगा। लेकिन जब तुम Simplification जानते हो तो इतने बड़े फंक्शन को इंटीग्रेट करने की जरूरत ही नहीं है। और आपको जब कभी भी कैलकुलस पढ़ाया जाएगा ये जरूर बताया जाएगा कि Inverse Trigonometric Function आपके सामने अगर आ गया तो आपका सबसे पहला काम क्या होगा, इस Inverse Trigonometric Function को छोटा बनाना, यानी एक लॉयन को, एक शेर को चूहा बनाना।
जब इसको चूहा बना दोगे मारना आसान होगा, लोयन रहेगा, मारने में तो कठिनाई होगी, एक शिकारी नहीं मार पाएगा, फिर तुम्हें दिक्कत होगी। तो आज हम तुम्हें यही चीज सिखाने जा रहे हैं कि किसी Inverse Trigonometric Function को छोटा कैसे बनाते हैं। तो अब देखो, इनिशियल स्टेज में मैंने बता दिया कि दो टाइप का Simplification होता है, एक होता है आइडेंटिटी बेस्ड, दूसरा होता है टिप्स बेस्ड। पहले हम तुम्हारे साथ डिस्कस करेंगे आइडेंटिटी बेस्ड Simplification. ध्यान दोगे यहाँ पे, आइडेंटिटी बेस्ड Simplification में क्या होता है। आपको पांच मैं आइडेंटिटी बता रहा हूं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के, जो पहले मैं पढ़ा चुका हूं, और वो पांचों आइडेंटिटीज आपके सामने कहां से आएंगी, आइडेंटिटी फाइव और आइडेंटिटी सिक्स। आप देखोगे मेरे वीडियोज में स्पष्ट ऊपर ही लिखा हुआ है आइडेंटिटी फाइव, आइडेंटिटी सिक्स। उनमें से पांच आइडेंटिटीज हमने निकाले, जिनमें पहला फॉर्मूला है two tan inverse x is equal to sine inverse two x upon one plus x square. Again two tan inverse x is equal to cos inverse one minus x square upon one plus x square, और two tan inverse x is equal to tan inverse two x upon one minus x square. बेटा ये टू टेन इनवर्स इकलौता ऐसा इनवर्स है जिसको किसी भी इनवर्स में कन्वर्ट कर सकते हो। अभी तुम्हारे सामने sine inverse, cos inverse, tan inverse दिख रहा है, अगर कॉट इनवर्स में कन्वर्ट करना है इस एंगल को उलट दो, ये पता होगा पहले से ही। Identity number three, one minus x square ऊपर टू एक्स नीचे, कॉट इनवर्स बन गया। वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर, वन माइनस एक्स स्क्वायर नीचे, कॉस सेक इनवर्स बन गया। वन प्लस एक्स स्क्वायर ऊपर, टू एक्स नीचे, ये साइन इनवर्स कॉसेक इनवर्स बन गया। इन तीन फॉर्मूले के अलावा तुम्हें यह फॉर्मूला याद रखना है, tan inverse plus y upon one minus x y. ये किसका फॉर्मूला है? ये फॉर्मूला है tan inverse x plus tan inverse y का। और अगर ऊपर y माइनस ऊपर प्लस नीचे आ गया तो यहां माइनस हो जाएगा। और एक last formula three tan inverse x, three tan inverse x को हम लिखते हैं tan inverse three x minus x cube upon one minus three x square. अब जो बात मैं तुम लोगों को बताऊंगा ये गांठ बांध लेना, यही तुम्हारी मदद करेगा। बच्चे ये पूछते हैं कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये आइडेंटिटी बेस्ड है या टिप्स बेस्ड है? पहचानने का तरीका मैं बताऊंगा ना। देखो, जो Simplification आइडेंटिटी बेस्ड होगा एंगल में कहीं रूट नहीं दिखेगा, दिख रहा है कहीं रूट? यहां कहीं रूट दिख रहा है, यहां कहीं रूट, यहां कहीं रूट, या इसमें कहीं रूट, या इसमें कहीं रूट, कहीं कोई रूट नहीं दिख रहा है। यानी ये आइडेंटिटी बेस्ड Simplification है। जब टिप्स बेस्ड Simplification होगा तो आपको एंगल में किसी एक जगह रूट जरूर दिखेगा, वो हम आगे चर्चा करेंगे आपके साथ। एक और बात देखो, ठीक है, क्वेश्चन देख के आपको ये पता चल गया। सपोज करो कि तुम्हारे एग्जाम में आ गया simplify, simplify cot inverse a plus x upon a minus x, इसको सिंप्लीफाई करना है, इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है, इस हाथी को चूहा बनाना है। अब मैं तुम्हें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने जा रहा हूं जो तुम्हारे लिए ट्रिक का काम करेगा। सबसे पहले तुमने ये देखा कि इसके एंगल में कहीं रूट नहीं है, तुम्हें ये पता चल गया कि आइडेंटिटी बेस्ड Simplification है। दूसरा तुम्हें क्या करना है, ये जितने फॉर्मूले हैं ध्यान से इस कोने पे देखो, यहां पे तुम्हें वन दिख रहा होगा, ध्यान से देखो, ये वन दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? नीचे नीचे लेफ्ट हैंड साइड में, नीचे डिनोमिनेटर में लेफ्ट हैंड साइड में यहां भी वन है, यहां भी वन है, यहां भी वन है, यहां भी वन है, यहां भी वन है। तो पहला काम क्या करोगे तुम, अगर किसी इनवर्स के एंगल में रूट नहीं है तो सबसे पहला काम होगा डिनोमिनेटर में नीचे लेफ्ट हैंड साइड में वन बनाना, ये सबसे पहला काम होगा। अगर यहां पे तुमने वन बना दिया तो ये इनमें से किसी एक फॉर्मूले की तरह बन जाएगा। इस फॉर्मूले को मैं सीधा कर देता हूं, तुम्हें देखने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी। लेफ्ट हैंड साइड को राइट में लिख देता हूं, tan inverse x plus tan inverse y is equal to tan inverse x plus y upon one minus x y. अगर यहां माइनस होगा तो ऊपर माइनस नीचे प्लस। अब ये वन लाइन से तुम्हें दिखेगा डिनोमिनेटर में लेफ्ट हैंड साइड में। अब जैसे इसको सिंप्लीफाई करना है, सॉल्यूशन देखो, अब हमें यहां पे वन बनाना है। उससे पहले सोचो कि हमने जितनी आइडेंटिटीज लिखी है ये सारे टेन से रिलेटेड आइडेंटिटीज है, मगर यहां पे क्या है, कॉट है। कॉट का तो कोई फॉर्मूला इसमें है ही नहीं। तो अब क्या करना चाहिए हमें, सबसे पहले इस कॉट को टेन में कन्वर्ट करना चाहिए। और इसके लिए क्या करना होगा, बिल्कुल सही जवाब संदीप, तुम्हारा आंसर बिल्कुल सही है। एंगल को उलट दो, ये tan inverse cot, cot inverse tan inverse बन जाएगा, यानी tan inverse a minus x upon a plus x.
क्लियर? अब टेन इनवर्स बन गया। और ट्रिक क्या बताया मैंने कि लेफ्ट हैंड साइड में नीचे इस कोने पे कैसा भी क्वेश्चन हो, अगर एंगल में रूट नहीं है तो यहां पे वन बनाना पड़ेगा। अब यहां वन बनाने के लिए क्या करोगे, ऊपर नीचे ए से डिवाइड कर दोगे। तो जब डिवाइड करोगे तो ये बन जाएगा टेन इनवर्स ए से ए को डिवाइड करोगे वन, इसको ए से डिवाइड करोगे एक्स अपॉन ए, इसको ए से डिवाइड करोगे वन, इसको ए से डिवाइड करोगे एक्स अपॉन ए। कर दिया डिवाइड। अब ये देखो कि ये तुम्हें इनमें से किस फॉर्मूले की तरह दिख रहा है? नहीं, ये सेकंड वाला फॉर्मूला नहीं है पुत्र, क्योंकि यहां पे स्क्वायर है और इसमें कोई स्क्वायर नहीं है। अगर मान लो ऊपर टू होता तो साइन इनवर्स या टेन इनवर्स बनता, स्क्वायर है नहीं तो ये भी नहीं है, इसका मतलब ये आइडेंटिटी है। इस आइडेंटिटी में क्या होता है देखो, ऊपर एक्स और वाई का प्लस या माइनस होता है, नीचे इस कोने पे प्रोडक्ट होता है। जरा सोचो, इन दोनों का अगर प्रोडक्ट करोगे, मल्टीप्लाई करोगे आपस में, तो क्या एक्स अपॉन ए नहीं आएगा? आएगा। चाहो तो इसके इनटू में वन डाल सकते हो, क्योंकि इसको वन से इनटू करने के बाद भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखो ये कैसा बन गया, ये बन गया tan inverse x minus y upon one plus x y के जैसा। और अगर ऐसा बन गया तो इसकी जगह पे हम क्या लिखते हैं, इसकी जगह पे हम लिखते हैं tan inverse x minus tan inverse y. Identity तुम्हारे पास है, अगर ऊपर माइनस नीचे प्लस है तो माइनस होगा, ऊपर प्लस नीचे माइनस है तो प्लस होगा। अब सोचो कि अगर इसको इतना लिख सकते हो तो इसको कितना लिख सकते हो, इसमें x क्या है, इसमें y क्या है, इस पूरे एंगल को इस एंगल के साथ कंपेयर करो। कंपेयर करने के बाद पता चलेगा कि x one है और y x upon a है। तो हमें इसकी जगह पे tan inverse x minus tan inverse y लिखना है, तो इसकी जगह पे हम क्या लिखेंगे, tan inverse one minus tan inverse x upon a. अब tan inverse वन की वैल्यू क्या होती है, tan theta के टेबल में वन कब आता है, tan pi by four पे वन आता है, यानी tan inverse वन का वैल्यू हो गया पाई बाई फोर और माइनस में हो गया tan inverse x upon a. ये तुम्हारा आंसर हो गया। ये इस लॉयन का सिंपलेस्ट चूहा फॉर्म हो गया। इसको इंटीग्रेट या डिफरेंशिएट करने में तुम्हारे पसीने उतर जाएंगे। इसको इंटीग्रेट या डिफरेंशिएट तुम एक लाइन में कर दोगे। Simplification का यही फायदा है। तो देखो हमने क्या-क्या बातें बताई, उसको बिल्कुल गौर करना कि आइडेंटिटी बेस्ड Simplification में रूट नहीं होता एंगल के अंदर, तो ट्रिक क्या काम करेगा, नीचे डिनोमिनेटर में लेफ्ट हैंड साइड में तुम्हें वन बना देना है। वन बनाते ही हंड्रेड परसेंट इनमें से किसी एक आइडेंटिटी की तरह बन जाएगा। सीबीएसई में जितने क्वेश्चन है उनके बेस पे मैं बता रहा हूं, जिस आइडेंटिटी की तरह बन जाए उसका दूसरा वाला हिस्सा तुम्हें यूज कर लेना है, अपने आप सिंपलेस्ट फॉर्म में आ जाएगा। तो ये था आइडेंटिटी बेस्ड Simplification. इसके अगले एपिसोड में मैं बहुत बेहतरीन अच्छे अच्छे क्वेश्चंस आइडेंटिटी बेस्ड का ही बताऊंगा। उसके बाद हम आपको करवाएंगे टिप्स बेस्ड प्रॉब्लम या ट्रिक बेस्ड प्रॉब्लम। इंतजार करिए, बहुत कम समय में आपके सामने आ रहा हूं।